Hello friends, welcome to our YouTube channel Teaching Exam Overload आज का सिसन सीटेट प्रिपर टू तशा भी आज सिच्छक भाली के अंतरगत NCRT Geography की नेक्स्ट क्लास है आज हम NCRT के क्लास 7 के चेप्टर नंबर 7 को पढ़ेंगे इसका नाम है मानवी पर्यावरान बस्तियां परिवाहन एंस अंचार इसमें प्रत्थम बिंदू बनता है कि बस्ति किसे कहते हैं बस्तियां वे अस्थान हैं जहां लोग अपने लिए घर बनाते हैं बस्तियां दो प्रकार के होती हैं अस्थाई या आस्थाई जो बस्तियां कुछ समय के लिए बनाई जाती हैं उन्हें आस्थाई बस्तियां कहते हैं तो बस्तियां कितने प्रकार के होती हैं दो प्रकार के होती हैं आस्थाई तथा आस्थाई जो बस्तियां कुछ समय के लिए बनाई जाती हैं वे आस्थाई बस्तियां कहलाती हैं घने जंगलों गर्म एउ ठंडरेगिस्तानों तथा परवतों के निवासी अक्सर आस्थाई बस्तियों में रहते हैं तो अस्थाई बस्तियों में कौन-कौन रहता है, घने जंगलों, गर्म, यह थंडे रेकिस्तानों तथा परवतों के निवासी अक्सर अस्थाई बस्तियों में रहते हैं वे आखेट, संग्रहाल, अस्थानांतरी, क्रिसी यहों रितु प्रवास करते हैं तो आस्थाई बस्तियों के निवासी आखेट करते हैं, अर्थात शिकार करते हैं, संग्रहार करते हैं, अर्थात भोजन आदी का संग्रहार करते हैं, तथा अस्थानांतरी क्रिसी करते हैं मतलब कुछ दिन यहां क्रिशी किये तो कुछ दिन वहां क्रिशी करेंगे तो रित्व प्रवास करते हैं अर्थाच किसी विशेश रित्व में किसी विशेश जगह जाते हैं चाथ किसी अन्य रित्व में किसी अन्य जगह रहते हैं यद्दपी अधिकांस बस्तियां आज अस्थाई बस्तियां है, हाला कि आज कल अधिकांस बस्तियां जो है वो अस्थाई बस्तियां है, इन बस्तियों में लोग रहने के लिए घर बनाते हैं, अगला बिंदु है क्रीतु परवास किसे कहते हैं, लोगों के मौसमी आवा गमन को रितिप्रवास कहते हैं तो लोगों के मौसमी आवा गमन को रितिप्रवास कहते हैं जो लोग पसु पालते हैं वे मौसम में परिवरतन के अनुसार नए चारा गाहों की खोज में निकल जाते हैं तो वे रितिप्रवास ही हुए तो रितिप्रवास किसे कहते हैं लोगों के मौसम के आवा गमन को लोगों के मौसमी आवा गमन को रित्य प्रवास कहते हैं इसमें अगला बिंदु है कि ग्रामेड शेत्रों में लोग अपने परियावरण के अनकूल घर बनाते हैं अत्यदीक वर्सा वाले शेत्रों में धाल वाली छत बनती है इस प्रकार के प्रस्म सीटेट में बन चुके हैं कि अथ्धिक वर्सा वाले छेत्रों में किस प्रकार के घर बनते हैं तथा जीन अस्थानों में वर्सा के समय जल जमाव होता है उस प्रकार के अस्थानों में किस प्रकार के घर बनते हैं तथा गर्म जलवाओ वाले छेत्रों में मोटी दीवार वाले घर पाये जाते हैं जिनकी छतें फूज की बनी होती जिनकी छतें घांस फूज आदीचे बनी होती है अस्थानी सामागी जैसे पंथर, पंक, चिकनी मिट्टी, त्रिनट आधी का उपयोग घर बनाने में लिये जाता है तो इसमें यहाँ paragraph important था इस chapter में कि अत्यदीक वर्सा वाले छेतरों में ढाल वाले छट बनाए जाते हैं कि दच्छिन अफीका के इंडीज परवद के छेत में लामा का उपयोग उसी तरह से होता है जैसे तिबबत में याग का होता है तो दच्छिन अफीका के इंडीज परवद में लामा का उपयोग सामान आधी को ढोने में होता है यहाँ प्रेशन पेपर में बन चुका है इसलिए मैंने इसको पॉइंट किया है कि दच्छिन फीका में के इंडीस परवत में लामा कप्रियोग किसलिए होता है तो दच्छिन फीका के इंडीस परवत में लामा कप्रियोग सामान आधी धोने में होता है जैसे कि हमारे भारत म अनिक राष्ट्री राजमार्ग है भारत में एक सिर्फ वेका निर्मार्ण नविंतम है स्वानट चतुर्भुष महार्ग दिल्ली मुंबई चन्नई और कोलकाता को जोड़ता है तो इसमें प्रस्ट बंच चकता है कि सवानट चतुर्भुष किन चार राजसहरों को जोड़त अगला बिंदु है हिमाले परबत पर मनाली लेह राजमार्ग विस्व के सबसे उचे सड़क मारगों में से एक है अगला बिंदु जाइनिंग से लाहासा के बीच चलने वाली रेल गारी समुद्र तल से 4000 मीटर के उचाई पर चलती है जिसका सबसे उचा बिंदु समुद् जाइनिंग से लाहासा के बीच चलने वाली रेल गारी समुद्र तल से 4000 मीटर के उचाई पर चलती है जिसका सबसे उचतम बिंदु समुद्र तल से 5000 72 मीटर होता है अगला बिंदु ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग विस्व में सबसे लंबा रेल मार्ग है जो पश्चमी रूच में सेंट पीटरसबर्ग से प्रसाथ महसागर तटपा इस्थित ब्लाडी वोस्तक तक तेख जाता है तो इस चप्टर में इतना ही अब इसका क्विक रिविजन देखते हैं कि इसमें माहतपूर बिंदु क्या क्या है इसमें पर्थम बिंदु है कि रितु प्रवास क्या है यह important बिंदू है लोगों के मौसमी आवा गमन को रृतु प्रवास कहते हैं जो लोग पस पालते हैं वे मौसमी परिवर्वतन के अनुसार नए चारह गाहूं की खौध में निकलते हैं यह उनकी छते घास फूंसादी से बनी होती है तथा एक और बिंदू इसमें important था कि इंडीस परबत, दच्छन फिका के इंडीस परबत में लामा को पियोग सामान दादी धोनिम होता है ठीक उसी प्रकार जैसे हमारे भारत देश में इसमें एक और important बिंदू यह था कि जाइनिंग से लाहसक भी चलने वाली रेल गाड़ी समुद्र तल से 4000 मीटर की उचाई पर चलती है जिसका सबसे उच्छतम बिंदू समुद्र तल से 5000 मीटर है तो जाइनिंग से लाहसक भी सबसे उची जो उचाई बिंदू है समुद्र तल से 5000 मीटर है सबसे उच्छतम बिंदू जाइनिंग से लाहसक भी चलने वाली रेल काड़ी तथा सबसे बड़ा रेल मार्ग भी स्का ट्रांससाईवेरियन रेल मार्ग है जो पश्चमी रूस में सेंट पीटरसवर्ग से प्रसाथ महासागरी चटपा इस्थित बलाजी वोस्तक तक जाता है चलिए अगला चप्टर है चप्टर नमबर एट इसमें प्रतम बिंदू बनता है उच्छन कडवंदी प्रदेश करक रेखा और मकर रेखा के बीच में स्थित होते हैं भूमद रेखा के 10 डिगरी उत्तर तथ 10 डिगरी दच्छन के भाग को के बीच के भाग को भूमद रेखी प्रदेश कहते हैं तथा अमेजान नदी भूमद रेखी प्रदेश में ही बहती है ध्यार रहे कि अमेजान नदी पस्ची में परबतों से निकल के पूर में अंध महा सागर में जाके गिरती है अगला बिंदु है जिस अस्थान पर कोई नदी किसी अन जलासी में मिलती है उसे नदी का महाना कहते हैं यह स्थान पर कोई नदी किसी अन जर्लासि में जाकर मिलती है, अमेजन नदी में बहुत सारी साहयक नदी हैं, मिलकर अमेजन बेशिन का निर्मार काती है, यह नदी बेशिन ब्राजील के भाग, पेरु के कुछ भागों में, बोलिबिया, एक्वाडोर, कोलंबिया तथा बे कि बीच के भागों भूमद रेखी प्रदेश कहते हैं, तथा अगला बिंद इसमें महतपूर था, कि अमेजन नदी जो है, वो भूमद रेखी प्रदेश में ही बहती है, तथा यह पस्चिम परवतों से निकलती है, और पूर्व में अंध महा सागर में जाकर गिरती है, त जब स्पेन के अनवेशकों ने इस नदी की खोज की, तो सिर पर कवच पहने तथा सकर्ट घास की पहने हुए कुछ अधसानी आदवाश्यों ने आकमन किया, जो रोमन सामराज के अमेजोस महिलाओं के भेजबूसा से मिलते थे, इसलिए इस नदी का नाम अमेजान पड़ आए, और पूरे वर्स यहाँ गर्म अउन नम जलवाई रहती है, तो अमेजान बेशिन में पूरे वर्स गर्म अउन नम जलवाईू रहती है, यहाँ का मौसम दिन और रात दोनों ही समय लगबग समान रूब से गर्म उन आद रहता है ताथ सरीर में चिपचिपाहट इस प्रदेश में लगवग प्रतिदीन वर्सा होती है क्योंकि मुळसम घर्मि हुँ आद रहता है इसलिए वर्सा प्रतिदीन होती है और वह भी बिन्हें किसी pure кров facing के और वह भी दिन्हें तापमान उच्छे वाद रहता है तथा रात की ताफमान कम हो जाता है लेकिन आध्यता वैसी बनी रहती है तो I这是 I ame jean based की जल्वाव किस प्रकार है I ame jean based के दिन और रात समान यूप से घर में आध रहता है तथा सरी में चिपचपाठ मैसूस होती है उत प्रति दिन वर्सा होती है और वर्षा बिनन पूर्व चेताउनिक होती है दिन के तापमान उच्छे वाध रहता है और रात के तापमान थोड़ा कम तो होता है पर आदिता वही रहती है अगला बिंदु है वर्षा वन इन प्रदेशों में अद्धिक वर्षा के कारण इनकी पत्तियों से छट सी बन जाती है जिसके कारण सूर का प्रकास धरातल तक नहीं पहुच पाता जिसके कारण सूर का प्रकास धरातल तक नहीं पहुच पाता और धरातल में हमेशा नमी बरकरार रहती है यहां की भूमी प्रकास रहित एउन नम बनी रहती है इसमें यहीं बता गया है कि चूंकि सूर का प्रकास जड़ तक नहीं पहुच पाता है इसलिए यहां की भूमी प्रकास रही ते यह नम बनी गएती है यहां केवल वही वनस्पती पनप सकती है जिसमें छाया में बढ़ने की शमता हो तो अमया जेन बेशिन में के वर्सावनों में वही वनस्पतीयां पनप सकती है जो चाया में बढ़ने की शमता रखती हूँ परजीवी पौधे के रूप में यहां आर्केट और बुरोमी लाइट पाए जाते है इसमें यहां important बें दूबन सकता है की वर्सावन में कौन से परजीवी पौधे पाए जाते है तो आर्केट और बुरोमी लाइट पाए जाते है अब इसमें एक बात और जानने की है तो ब्रोमी लाइट क्या है जो अपने पत्तियों से जल को संचित रखता है, मेढग जैसे प्राणी इन जल के पाकेट का उपयोग अंडा देने के लिए करते हैं, तो बरमिल लाइट एक विशेश प्रकार के पौधा होता है, जो अपने पत्तियों के जल को संचित करता है, तता मेढग जैसे प्राणी अ ये है पाये जाते हैं प्राणियों में बंदर सिला थे चीटी कहने वाले ट्विस यहां पाई जाते हैं यह प्राणियों में बन सकता क्योंकि आद्र मौसम होता है और वहां सांपो के लिए सांपो के फले फूलने के लिए बहुत उचित जलबा हुए होती है इसके अत्रीक हजारव कीरों मकोड़े इस बेसिन में निवास करते हैं मांस खाने वाली प्रियाना मचली भी इस अमेजान नदी में पाई जाती है अनना से उसकरकंद उगाते हैं क्योंकि मचली या सिकार मिलना वानिश्चित होता है ऐसे महिलाएं ही अपनी उगाई साख सब्जियों से अपने पईवान का भरन पोचन करते हैं तो अमेजान बेशिन के लोग मुख्यता टेपियों का अनना से उसकरकंद उगाते हैं खाने कहते हैं तो अमेजान बेशन के लोगों का मुख्याहर मेनियोग या कशावा होता है जो आलू की तरह जमीन के अंदर पैदा होता है मेनियोग या कशावा मुख्य भोजन होता है मेजान बेशन के लोगों का जो आलू की तरह जमीन के अंदर पैदा होता है ये चीटियों किरा क्रिसी है तो इस क्रिसी में पहले बिच्छों जहाड़ियों काट कर भूमी साफ कर दी जाती है फिर इनको जलाया जाता है जिससे पोसक तर तो मिट्टिम मिल जाते है तो इस टुकड़े को छोड़ दिये जाता है और बाद फसल लगाने के लिए किसी दूसरे अस्थान को कर्थन एओद दाहन किसी कहते हैं अगला बिंदू है कि कुछ लोग मलोका जिस कहे जाने हम बड़े अपार्टमेंट जैसे घरंवे रहते हैं जिनकी छत ती खर. ठ slopes in और आमघान बेशिन के लोग इसमें रहते है अगला बिंदू गंगा अ मरंपूद बेशिन जो हमारे भारत का बेशिन है गंगा में 10 डिग्री उत्तर से 30 डिग्री उत्तर ही अच्छांस में इस्थित होती है तो प्रसनगर पूछा जाएगा गंगा ब्रंपूद बेशिन किस अच्छांसों बीच में है तो आउपोस्ट में 10 डिग्री उत्तर से 30 डिग्री उत्तर ही अच्छांस के मद इस्थित है घागरा कि मध्ध से मध्ध सितंबर की बीच वर्षा होती है. इसमें अगला बिंदू बनता है जनसंख्या घंधु किसे कहते हैं तो जनसंख्या घंध को आर्थ है एक वर किलोमेटर में रहने वाली लुकों को संख्या जैसे उत्राखण्ड का जनसंख्या घंध उत्तर खंड में 150 है और लग रहते हैं 1029 दिए जो है जिसे बहाथी. बाग, हीरन, बंदर, आदी समान रूप से पाए जाने वाले जीवों, एक सिंग वाला गेंड़ा ब्रहंपूत की मैदानों पाए जाता है, डेल्टा छेत में बंगाल टाइगर मगर एंग घडियाल पाए जाते हैं, तो रोहु कतला और हिलसा मसली हों के सबसे लोग पर ही पर जाती है, मसली हों चावल इस छेत में रहने वाले लोगों मुख्याहर है, तो गंगा यो बंपूद बेशिन के लोगों का मुख्याहर मसली हो चावल है, अगला बिंदो है, बेदिकाओं का निर्मार खड़ी ढहलानों पर समतल सता बना कर क्रिसी करने के लिए होता है, धला प्रभा बहुत तीबृता से नहीं हो, इसी वेदिकाओं में क्रिसी की जाती है, अगला बिंदो है क्या आप जानते है, गंगा यो ब्रहंपुद नदी के अलवंट जल में एक प्रकार की डॉल्फिन पाई जाती है, जिसे अस्थानी बास्ता में शुशू अथवा अंधी प्रदा का पता चलता है, परंतु रसायन के अतदिक मात्र से ये प्रजाती धी नस्थोन जा रही है, इसमें एक बिंदु यह भी प्रस्ण बन सकता है, कि जील में उगने वाले खरपतवार कौन-कौन से हैं, तो वे वैलीनेरिया यो हैड्रेलिया है, जील में उगने वाले 2014 को प्रदान मंत्री मोधी द्वारा स्टार्ट किया गया, तो सच्वारत मिशन, दो अक्टूवर 2014 को गांधी जैनती के अवसर पर प्रदान मंत्री मोधी द्वारा प्रारम किया गया, तो गंगा नदी के सरनाच्छन के लिए उसे नमामी गंगे कारकरम किया गया है, प्रवाइट होती है जो वेस्ट से निकल के पूर में अंध सागर में जाकर गिर्ती है तथा अगला बिंदु है परजीवी पौधे जैसे आर्काइड या ब्रूमोलाइट प्यदा होते हैं जो ब्रूमोलाइट एक विशेष प्रकार का पहुता होता है सगन वन में परजीवी या आर्काइड जैसे परिदा होते हैं जो पत्तियों से जलक्वा इस्टोर करता है तथा मेड़ा को आधी अपने अंडे एस्टी में देते हैं अगला बिंदु है कि वर्शाग वन के निवास्टी टेपियों का सकरकंद आधी बोते हैं उखाते हैं तथा करतन यह किसी करते है तथा इनका प्रमु का अहर मेनियों या कसावा होता है जो आलू की तरह उगता है अंदर उगता है यह कुछ विशेश प्रकाइड की घरों में रहते हैं जिनका अपार्टमेंट बहुत बड़ा होता है तथा इनकी छते टीब ढलान होते हैं जिसे मलोका कहते हैं चलिए